दोस्तों, इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें आप बदल नहीं सकते हैं। ना तो दूसरों के विचारों को आप बदल सकते हैं, ना ना ही दूसरों के विचारों को आप कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो कि आसपास गलत हैं भी, फिर भी आप उसे बदल नहीं सकते हैं। कहा गया है कि दूसरों को बदलने के लिए आपकी असीमित ताकत भी पर्याप्त नहीं है, जबकि खुद को बदलने के लिए आपकी सीमित शक्ति भी पर्याप्त है। यानी कि जिन चीज़ों को हम बदल नहीं सकते, उन्हें स्वीकार कर लेने से ज़िंदगी सरल हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। देखिए फ्रेंड्स, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन हाई कोर्ट की ओर से आया हुआ है। राजकीय इंटर कॉलेजों में TGT भर्ती नियमावली वैध। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि TGT और एलटी ग्रेड में अंतर क्या होता है। एलटी ग्रेड के द्वारा जो भर्तियाँ होती हैं वो राजकीय इंटर कॉलेजों में होती हैं, जबकि TGT के द्वारा जो भर्ती होती है यह जिसमें मैनेजमेंट होता है, यानी कि जो एडेड स्कूल होते हैं मैनेजमेंट वाले, उनमें TGT के द्वारा भर्ती की जाती है। दोनों ही पद समकक्ष हैं, लेकिन अगर हम बात करें हिंदी के साथ साथ कुछ अन्य विषय भी हैं। बेसिकली यहाँ पर बात तो हिंदी की हो रही है, तो दोनों के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो थोड़ी सी डिफर, मतलब कि थोड़ा सा अंतर आता है। अगर आप यूपी TGT के बारे में बात करें तो दो अर्हताएं यहाँ पर रखी गई हैं। पहली अर्हता होती है कि बीए में आपने हिंदी पढ़ा हो और अगर संस्कृत के साथ आपका इंटरमीडिएट हो और आपने बीएड किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि अगर इंटर में आपने संस्कृत नहीं भी पढ़ा हो लेकिन बीए में आपने हिंदी और संस्कृत दोनों पढ़ा हो और बीएड किया हुआ हो तो भी आप TGT में आवेदक बन सकते हैं, आप TGT में आवेदन कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम एलटी ग्रेड के बारे में बात करें तो एलटी ग्रेड में सिर्फ एक एलिजिबिलिटी यहाँ पर है कि भारत में किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में हिंदी के साथ स्नातक की उपाधि और एक विषय के रूप में संस्कृत के साथ इंटरमीडिएट अथवा संस्कृत के साथ समकक्ष जो परीक्षा हो आपने पास किया हो। मतलब यहाँ पर बात कही जा रही है कि आपका जो स्नातक है उसमें हिंदी होना चाहिए और साथ ही साथ इंटर में संस्कृत जो है कंपलसरी है। बस इसी डिफरेंस पर एक याचिका दायर की गई थी कोर्ट में, और कोर्ट में जो याचिका दायर हुई थी तो फिलहाल याचिका जो है खारिज कर दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ शिक्षा TGT सेवा नियमावली के नियम आठ छः को वैध करार दिया और कहा कि यह रेगुलेशन का विरोधाभासी नहीं है, यह अनुच्छेद 309 के अंतर्गत मिले नियम बनाने के अधिकार का अतिक्रमण नहीं है। तो इस नियम में राजकीय इंटर स्कूल और कॉलेजों में, मतलब जो एलटी ग्रेड के बारे में बात हो रही है, सहायक अध्यापक हिंदी की भर्ती योग्यता संस्कृत के साथ स्नातक और बीएड डिग्री के अलावा इंटर में संस्कृत की अनिवार्यता निर्धारित की गई है। पत्रकार यहाँ पर सही से लिख नहीं पाए हैं, बातें तो मैंने आपको क्लियर कर ही दी हैं। मतलब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि अगर जो अर्हता TGT की है वही अर्हता एलटी में भी रहनी चाहिए।
तो इस प्रकार से अनिवार्य जो अर्हता है उसकी वैधता को चुनौती दी गई। कहा गया था कि संस्कृत के साथ स्नातक व बीएड धारक याचियों को भर्ती में शामिल होने का मौका दिया जाए। मतलब ये कि जो हिंदी और संस्कृत के साथ जिन्होंने स्नातक किया हुआ है और बीएड हैं तो उनको भी भर्ती में शामिल होने का मौका दिया जाए, जिसे कोर्ट ने नहीं माना और याचिकाएँ खारिज कर दी हैं। यह आदेश न्यायमूर्ति एसपी केसरवानी और न्यायमूर्ति राजेंद्र कुमार की खंडपीठ ने बालकृष्ण व चौरानवे अन्य सहित सात याचिकाओं की एक साथ सुनवाई करते हुए दिया है। कोर्ट ने कहा कि किसी नियम कानून की अतार्किकता या मनमानापन तब तक चिन्हित नहीं होता, कोर्ट उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती। तो कोर्ट ने कहा कि अधीनस्थ विधान की वैधता को दो आधारों पर चुनौती दी जा सकती है। पहला, नियम बनाने की सक्षमता न हो, दूसरा, उससे मूल अधिकारों का उल्लंघन होता हो, तीसरा, कोई आधार नहीं होता है। तो कोर्ट ने कहा कि विधायिका लोगों की इच्छा का प्रतिनिधित्व करती है, अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं करती और लोगों की जरूरतों के अनुसार काम करती है। ऐसे मामलों में आमतौर पर इसमें हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता। तो कोर्ट ने कहा कि यह कोर्ट ने कहा कि एक आधार यह भी है कि स्वयं को मिले अधिकार का अतिक्रमण किए बगैर नियम बनाए, अधिकार सीमा लांघे नहीं। तो ये बातें यहाँ पर कही जा रही हैं। मतलब ये कि जो अर्हता से संबंधित विवाद के लिए जो मामला कोर्ट में था, अब फिलहाल वो याचिकाएँ यहाँ पर खारिज कर दी गई हैं और जो TGT की अर्हता है ये भी बनी रहेगी और एलटी ग्रेड की जो अर्हता है ये भी बनी रहेगी। बेसिकली एलटी ग्रेड में ये जो TGT के लिए दूसरी अर्हता है सिर्फ इसी को मान्य किया गया है, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और एक खबर ये भी है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से पीसीएस जे की परीक्षा जो कि 12 फरवरी को होने जा रही है, तो इसमें L B, M H, O A, O L, B L, L C, D W और ए ए बी ये दिव्यांग यानी कि पी एच की छह कैटेगरीज बनाई गई हैं। इसके अलावा जो अभ्यर्थी यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन किए हैं उनका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया गया है। सारी डिटेल्स वेबसाइट पर उपलब्ध है। तो यहाँ पर 175 दिव्यांगों की पीसीएस जे के आवेदन निरस्त किए गए हैं। वेबसाइट पर सूची जारी करने के साथ 3 फरवरी तक इस पर आपत्ति मांगी गई है। तो फिलहाल उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस जे परीक्षा 2022 के 175 आवेदन रद्द कर दिए हैं। सभी आवेदन दिव्यांग की अलग-अलग उपश्रेणियों के हैं। इस पर 3 फरवरी शाम 5 बजे तक आपत्ति मांगी गई है। तो पीसीएस जे के 303 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 10 दिसंबर से स्टार्ट हुई थी। प्रारंभिक परीक्षा 12 फरवरी को है। आवेदनों की जांच के बाद शुक्रवार को आयोग ने 175 कैंडिडेट्स के आवेदन रद्द किए हैं। आयोग ने स्पष्ट किया है कि पीसीएस जे के लिए दिव्यांग की 8 उपश्रेणियों और के लिए ही आवेदन जो है स्वीकार किए जाएंगे। यहाँ पर देखो 6 बताया गया है, ठीक है, तो अच्छा 8 ही है, 8 उपश्रेणियों, सॉरी, जो 8 उपश्रेणियां हैं उसके बारे में ही जो आवेदन है वो स्वीकार किए जाएंगे, ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है।
तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि आयोग के अनुसार जो छात्र निरस्त किए गए हैं वे इन आठ उपश्रेणियों में नहीं हैं। तो अभ्यर्थी ईमेल कर सकते हैं, अपनी आपत्ति भेज सकते हैं। तीन फरवरी की शाम पाँच बजे तक आपत्ति जो है वो दर्ज कराई जा सकती है। आगे बढ़ते हैं और सी टी ई टी दिसंबर 2022 जिन अभ्यर्थियों की परीक्षा टेक्निकल समस्या के कारण पूरी नहीं हुई थी, उन अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं। डाउनलोड कर सकते हैं अब आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। तो 11, 18 और 24 जनवरी को सी टेट की परीक्षा देने वाले समस्त जो अभ्यर्थी हैं ध्यान दें, कुछ सेंटरों पर टेक्निकल इशू के कारण इस तारीख की परीक्षाएं पूर्ण नहीं हो पाई थी, जिसके लिए आपको सूचित किया जाता है कि जिन जिनकी परीक्षा 11, 18 और 24 जनवरी को हुई थी वो लोग C T E T dot N I C dot in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड चेक कर लें। आपका एडमिट कार्ड जारी होता है तो सी टी ई टी का एग्ज़ाम दोबारा आपको देना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए बात हो रही है यूपी बोर्ड की कि 16 फरवरी से प्रस्तावित हाई स्कूल की परीक्षा में पहली बार ओ एम आर सीट का इस्तेमाल करने जा रही यूपी बोर्ड ने छात्र छात्राओं की सहूलियत का भी ध्यान रखा है। बोर्ड ने ओ एम आर सीट पर परीक्षार्थियों के अनुक्रमांक और विषय पहले से मुद्रित करा दिए हैं ताकि परीक्षा के दौरान सीट भरते समय गलती की आशंका न हो। तो ओ एम आर के संबंध में बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने पच्चीस जनवरी को सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों की को विस्तृत निर्देश जो हैं जारी किए हैं और बताया गया है कि इसमें जो है जो ओ एम आर सीट होगी उस पर अनुक्रमांक पहले से लिखा रहेगा और अनुक्रमांक में कुछ भी काट पीट कर वाइटनर वाइटनर न लगाया जाए, नहीं तो काफ़ी दिक्कत जो है अभ्यर्थी को झेलनी पड़ेगी। और फ्रेंड्स, सामान्य लोग असाधारण काम से पहुंचते हैं ऊंचाइयों पर, ऐसा कहना है हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का। तो प्रधानमंत्री मोदी ने शुक्रवार को कहा कि ज़्यादातर लोग सामान्य होते हैं, असाधारण लोग बहुत कम होते हैं, लेकिन सामान्य लोग जब असामान्य काम करते हैं तो औसत के मानदंड को तोड़कर वो ऊंचाई पर चले जाते हैं। पीएम मोदी ने नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के छठे संस्करण में छात्रों, शिक्षकों और अभिभावकों के साथ संवाद में ये बातें कही हैं। तो औसत विद्यार्थी होने के बाद भी पढ़ाई पर फोकस संबंधी एक सवाल पर पीएम ने कहा कि ज़्यादातर लोग औसत से भी नीचे होते हैं, पर जब अपनी क्षमता को जान लेते हैं तो सर्वाधिक क्षमतावान बन जाते हैं। मतलब ये कि सारी बातें आपके अपने पर भरोसा करने और आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है। अगर आप मेहनत करें तो ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे आप प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज अपडेट। अगर सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।